नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए यहाँ पर इतिहास के वीवीआई लघु उत्तरीय प्रश्न लाया हूँ, ठीक है। दोस्तों आपके एग्जाम में बिल्कुल इसी तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपके लिए मैं यहाँ पर कुल मिलाकर छः वीवीआई क्वेश्चन लाया हूँ, ठीक है। देखिए आपके एग्जाम में जो है लघु उत्तरीय प्रश्न कुल मिलाकर छः क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। आपको उस छः क्वेश्चन में से तीन क्वेश्चन का आपको आंसर देना है, ठीक है। दोस्तों प्रत्येक क्वेश्चन का आपको दो नंबर मिलेंगे, यानी तीन क्वेश्चन का दो नंबर, यानी तीन दोनों छः नंबर टोटल आपको मिलेंगे लघु उत्तरीय प्रश्न से, ठीक है। देखिए आपको एग्जाम में मिलेगा खंड ब इतिहास लघु उत्तरीय प्रश्न, प्रश्न संख्या एक से छह तक लघु उत्तरीय है, इनमें से किन्हीं तीन प्रश्नों का उत्तर दें, ठीक है। प्रत्येक प्रश्न के लिए दो अंक निर्धारित हैं, बिल्कुल ऐसा ही आपको लिखा मिलेगा, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको लिखा मिलेगा, ठीक है। एक क्वेश्चन का दो नंबर तो तीन क्वेश्चन का छह नंबर, ठीक है। दोस्तों आइए यहाँ पर क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए आपके सामने अभी मैं छह क्वेश्चन ला रहा हूँ, ठीक है। आपको छह का छह याद कर लेना है। क्वेश्चन वन नंबर वन है आपके सामने, वियना सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य क्या था, ठीक है, इसे आपको याद कर लेना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू पर ध्यान दीजिए, जर्मनी के एकीकरण की बाधाएं क्या थी, ठीक है, इसे भी आपको याद कर लेना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन पर ध्यान दीजिए, रूस जापान युद्ध ने किस प्रकार बोल्शेविक क्रांति का मार्ग प्रशस्त किया, ठीक है, इसे भी आपको याद कर लेना है। क्वेश्चन नंबर फोर पर ध्यान दीजिए, हिंद चीन के प्रति फ्रांस की औपनिवेशिक योजना क्या थी, ठीक है, इसे भी आपको याद कर लेना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर ध्यान दीजिए, स्वराज पार्टी बनाने का मुख्य उद्देश्य क्या था, ठीक है, इसे भी आपको याद करना है। और लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, उन्नीस सौ उनतीस की आर्थिक मंदी के कोई दो कारण बताइए, ठीक है। तो यहाँ पर आपके सामने छह क्वेश्चन है, ठीक है, आपको छह का छह याद कर लेना है। आपके एग्जाम में इसी तरह से छह क्वेश्चन रहेंगे और उसमें से आपको तीन क्वेश्चन का आपको आंसर देना है, ठीक है, और एक क्वेश्चन का दो नंबर मिलेगा। दोस्तों अब आते हैं इनके आंसर की बात करते हैं, ठीक है। अब इन सारे क्वेश्चंस का आंसर को आप देख लीजिए।
क्वेश्चन नंबर वन है आपका, वियना सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य क्या था। दोस्तों एक सम्मेलन हुआ था वियना सम्मेलन, ठीक है, इसका उद्देश्य क्या था, इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, इसी के बारे में आपसे यहाँ पर आंसर मांग रहा है ये क्वेश्चन, ठीक है। आइए इसका आंसर देखते हैं। 1815 ईस्वी में नेपोलियन की पराजय के बाद ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में एक सम्मेलन का आयोजन किया गया। दोस्तों देखिए सन 1815, ठीक है, इसी वर्ष जो है नेपोलियन युद्ध हार जाता है, ठीक है। इस हार के बाद जो है, यानी कि नेपोलियन के हार के बाद जो है ऑस्ट्रिया में क्या होता है, तो ऑस्ट्रिया की एक राजधानी है वियना, ठीक है, तो वियना में एक सम्मेलन का आयोजन किया जाता है, इस बात को याद रखें, ठीक है।
इसमें विजयी राष्ट्रों ब्रिटेन, रूस, प्रशा और ऑस्ट्रिया के प्रतिनिधित्व ने मुख्य रूप से भाग लिया। दोस्तों देखिए, ये जो युद्ध हारा था नेपोलियन, ठीक है, लेकिन ये इस युद्ध में जीता कौन था? तो जीता था ब्रिटेन, रूस, प्रशा, ऑस्ट्रिया, ठीक है, ये सब देश ने इस युद्ध को जीत लिया, ठीक है, और ये सारे देश जो है इस सम्मेलन में यहाँ पर शामिल हो गए, ठीक है। इस सम्मेलन का उद्देश्य नेपोलियन द्वारा यूरोपीय राजनीतिक व्यवस्था में लाए गए परिवर्तनों को समाप्त कर उसकी पुनर्स्थापना करना था। दोस्तों देखिए, दोस्तों जब नेपोलियन राज कर रहा था तो उसने कई तरह के परिवर्तन किए थे, ठीक है। इसके बाद क्या होता है कि वियना में जो सम्मेलन होता है, इस सम्मेलन के द्वारा जो नेपोलियन के द्वारा जो भी परिवर्तन लाया गया था, ठीक है, उन सबको समाप्त कर दिया गया और फिर वहाँ पर एक पुनर्स्थापना किया गया, ठीक है, यानी फिर से वहाँ पर एक अच्छी शासन की शुरुआत की गई। यही इसका आंसर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू पर आप देखते हैं क्या आपका क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पर, जर्मनी के एकीकरण की बाधाएं क्या थी, ठीक है। जर्मनी एक देश का नाम है, वहां का जब एकीकरण किया जा रहा था तो क्या-क्या बाधाएं आई थी उसके बारे में आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है। आइए इसका आंसर देखते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको लिख देना है जर्मनी के एकीकरण में निम्नलिखित बाधाएं थी, ठीक है, ये लाइन आपको सबसे पहले लिख देना है। इसके बाद नंबर वन देकर आपको लिखना है जर्मनी लगभग 300 राज्यों में विभाजित था। दोस्तों समझ लीजिए आप, देखिए जर्मनी जो था वो 300 राज्यों में बटा हुआ था। अब 300 राज्यों को मिलाकर एक देश बनाना कितना मुश्किल काम होगा, ठीक है। सभी राज्यों को मनाना या फिर युद्ध करना, जिस विधि से हो सबको एक साथ लाने में कितना कठिनाई था, आप इस बात को समझ सकते हैं, ठीक है। नंबर टू पर ध्यान दीजिए, जर्मनी की समस्या में ऑस्ट्रिया का अनावश्यक हस्तक्षेप था। दोस्तों ये जो देश है जर्मनी, ठीक है, इसके, इसका जो एकीकरण किया जा रहा था, ठीक है, तो ऑस्ट्रिया जो है, ऑस्ट्रिया ये नहीं चाहता था कि जर्मनी का एकीकरण हो पाए, ठीक है, यानी कि जर्मनी की समस्याओं में जो है ऑस्ट्रिया हस्तक्षेप करता था, ठीक है, ऑस्ट्रिया नहीं चाहता था कि जर्मनी का एकीकरण संभव हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन पर ध्यान दीजिए, अधिकांश जर्मन राज्यों की सैन्य शक्ति का कमजोर होना। दोस्तों आपको पता है कि जर्मनी 300 राज्यों में बटा हुआ था, ठीक है। अब देखिए इस 300 राज्यों में ज़्यादातर राज्य ऐसे थे जहां की सैन्य ताकत काफ़ी कमज़ोर थी, ठीक है, उनके पास युद्ध लड़ने का क्षमता नहीं था। तो ये सारी बातें हैं, ठीक है। नंबर फोर पर आप ध्यान दीजिए, देखिए नंबर फोर में आपका है जर्मनी के राज्य सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक दृष्टिकोण से अलग अलग थे, ठीक है। दोस्तों आपको पता है कि जर्मनी में 300 राज्य थे, ठीक है। अब देखिए राज्य में जो है अलग अलग समाज के लोग, अलग अलग आर्थिक स्थिति वाले लोग, यानी कुछ अमीर कुछ गरीब, अलग अलग धर्म के लोग वहाँ पर रहते थे, जिस वजह से उनमें जो है एकता का अभाव था, ठीक है। तो ये सारी समस्याएं थी जर्मनी के एकीकरण में, ठीक है। तो सारे बातों को आप पढ़ लीजिए। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या है, रूस जापान युद्ध में किस प्रकार बोल्शेविक क्रांति का मार्ग प्रशस्त किया? दोस्तों रूस जापान युद्ध, ठीक है, काफी फेमस युद्ध है। इस युद्ध ने जो है बोल्शेविक क्रांति का मार्ग प्रशस्त किया, यानी इसी युद्ध के बाद जो है बोल्शेविक क्रांति हुआ था, ठीक है। तो कैसे हुआ था, कैसे मार्ग प्रशस्त किया, ये आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है। आइए इसका आंसर देखते हैं। देखिए जार शाही रूस और जापान के मध्य लड़ा गया यह युद्ध महत्वपूर्ण युद्धों में से एक है। जार शाही रूस, यानी रूस में जार का शासन था। जार मतलब होता है राजा, सम्राट, ठीक है, तानाशाह। तो रूस में जो जार का शासन था, ठीक है, तो जार शाही रूस और जापान के बीच जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण युद्ध लड़ा गया था, ठीक है, जिसने न केवल विश्व के मानचित्र पर एशिया एक शक्ति के रूप में उभरा, बल्कि कमजोर जारशाही प्रशासन के खिलाफ 1905 की रूस की पहली क्रांति को भी बल मिला। दोस्तों जापान किस महादेश में है? दोस्तों जापान जो है ये एशिया महादेश में है, ठीक है। जब जापान ये युद्ध जीत जाता है तो एशिया महादेश जो है ये इस ये काफ़ी फेमस हो जाता है, ठीक है। ये जो है विश्व के मानचित्र पर जो है एक शक्ति के रूप में उभर जाता है, ठीक है। साथ साथ जो है जारशाही प्रशासन जो है रूस का, ठीक है, इसके खिलाफ जो है 1905 में पहली क्रांति जो हो रही थी उसको भी बल मिल गया, ठीक है। 1905 की रूस की क्रांति, रूस की पहली क्रांति को भी इस युद्ध के बाद बल मिला था, इसे आप याद रखिए, ठीक है। आगे देखिए, आगे क्या कहता है, राज्य में व्याप्त भ्रष्टाचार ने जनता को अति कष्ट पहुंचाया। दोस्तों भ्रष्टाचार आप समझ रहे होंगे घूसखोरी, ठीक है, तो घूसखोरी ने जनता को बहुत कष्ट पहुंचाया था, ठीक है। भोजन की कमी, अब लोगों के पास खाने के लिए दाना दाना की कमी थी, ठीक है। सैनिकों के प्रति सरकार की बेरुखी, दोस्तों सैनिक सैनिक जो थे, रूस के सैनिक जो थे, उन्हें समय पर वेतन नहीं मिल रहे थे, ठीक है, अच्छे खाना नहीं मिल रहे थे, तो सैनिक भी काफ़ी गुस्साए हुए थे, उनमें बेरुखी आ गई थी, ठीक है। आदि ऐसे मुद्दे थे जिसने रूस को क्रांति पर लाकर खड़ा कर दिया। बस इन्हीं सब वजहों के कारण जो है रूस में क्रांति शुरू हो गई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है आपके सामने यहाँ पर, हिंद चीन के प्रति फ्रांस की औपनिवेशिक योजना क्या थी? देखिए, हिंदुस्तान और चाइना के लिए जो है फ्रांस की औपनिवेशिक योजना क्या थी, इसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है। आइए इसका आंसर देखते हैं। देखिए, फ्रांस द्वारा हिंद चीन में उपनिवेश स्थापना के उद्देश्य इस प्रकार थे। दोस्तों, फ्रांस जो है वो हिंदुस्तान और चाइना दोनों को गुलाम बनाना चाहता था, यानी कि दोनों में उपनिवेश स्थापित करना चाहता था, ठीक है। इसका उद्देश्य आपके सामने यहाँ पर दिया गया है, इसे आप पढ़ लीजिए। देखिए, व्यापारिक प्रतिस्पर्धा, प्रतिस्पर्धा मतलब होता है कंपटीशन, ठीक है। दो आदमी के बीच जो कंपटीशन होता है कि मैं जीतूंगा, बोलता है मैं जीतूंगा, बोलता है मैं जीतूंगा, ठीक है, इसी को बोलता है प्रतिस्पर्धा यानी कंपटीशन, ठीक है। फ्रांस द्वारा हिंद चीन में उपनिवेश स्थापना का मुख्य उद्देश्य डच एवं ब्रिटिश कंपनियों के व्यापारिक प्रतिस्पर्धा का सामना करना था। दोस्तों, आपको पता होगा कि उस समय जो है भारत में डच की कंपनी थी, ब्रिटिश की कंपनी थी, ठीक है। तो फ्रांस चाहता था कि हम डच की कंपनी, ब्रिटिश की कंपनी को दबा दें, ठीक है, और इनको पछाड़ कर जो है हम आगे निकल जाएं, ठीक है। तो यही सारी बातें थी, ठीक है। नंबर टू पर आप ध्यान दीजिए। देखिए, कच्चे माल तथा बाजार की उपलब्धता, ठीक है, भारी मात्रा में कच्चा माल तथा तैयार उत्पादों की खपत हेतु बाजार की आवश्यकता थी। दोस्तों देखिए, फ्रांस के पास बहुत सारे सामान थे, ठीक है। अब उस सामान को बेचेगा कहाँ, उसके लिए एक बाजार चाहिए था, ठीक है। तो भारत हुआ, चाइना हुआ, उससे एक बहुत ही महत्वपूर्ण बाजार दिखाई दे रही थी। उसने सोचा कि ये एक बाजार है, यहाँ पर आकर हम व्यापार करेंगे, ठीक है। यानी कि भारी मात्रा में जो है कच्चा माल हुआ, तैयार उत्पाद जो हुआ, उनके खपत हेतु यानी बेचने हेतु जो है बाजार की उनके उन्हें आवश्यकता थी, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी भी भारत में आकर कई सारे दो देश जो है आकर व्यापार करते हैं। क्यों? भारत एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा बाजार है, ठीक है। अब आइए यहाँ पर देखते हैं नंबर तीन। देखिए नंबर तीन पर आप ध्यान दीजिए, देखिए क्या है, तो गोरे होने का दायित्व, ठीक है, इससे आप समझिए गोरे होने का दायित्व। यूरोपीय गोरे लोगों का यह स्वघोषित दायित्व था कि वे पिछड़े काले लोगों के समाज को सभ्य बनाए, ठीक है। वे इसे ईश्वर प्रदत्त दायित्व समझते थे। दोस्तों देखिए, अंग्रेज गोरे थे, ठीक है। देखिए गोरे लोगों का सोच होता है कि जो काले लोग हैं वो पिछड़े हैं, ठीक है। गोरे लोगों का सोच होता था, यानी अंग्रेजों का सोच होता था कि भारतीय लोग काले हैं, ये लोग पिछड़े समाज के लोग हैं, ठीक है। तो वो लोग जो है दायित्व समझते थे कि इन काले लोगों को जो है, पिछड़े लोगों को जो है हम सभ्य बनाएंगे, ऐसा वो सोचते थे, ठीक है। और वो ना मतलब खुद को उसके अंदर जो गोरापन था इसे वह ईश्वर का then समझते थे, ठीक है। यानी काफ़ी भ्रमित लोग वे थे, ठीक है।
अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन है आपके सामने, स्वराज पार्टी की स्थापना एवं उद्देश्य की विवेचना करें, ठीक है। दोस्तों स्वराज पार्टी का स्थापना किसने किया था, ठीक है, इसका उद्देश्य क्या था, यही सब बातें आपको यहाँ पर बता देना है। आइए इसका आंसर देखते हैं। देखिए देशबंधु चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने इलाहाबाद में स्वराज पार्टी का स्थापना की। दोस्तों स्वराज पार्टी का स्थापना दो लोगों ने मिलकर किया था, ठीक है, देशबंधु चितरंजन दास, ठीक है, और दूसरा आदमी है मोतीलाल नेहरू। दोनों का नाम आप याद कर लीजिए, ठीक है। तो स्वराज पार्टी का प्रमुख उद्देश्य आपको नीचे दिया गया है, इसे आप पढ़ लीजिए। देखिए क्या क्या उद्देश्य था। तो भारत को अंग्रेजों से आज़ादी दिलाना, यानी वो अंग्रेजों को भगाना चाहते थे, ठीक है, और भारत को आज़ाद करना चाहते थे, ये इनका उद्देश्य है स्वराज पार्टी का, ठीक है। नंबर टू पर आप ध्यान दे दीजिए, गांधी जी द्वारा किए जा रहे असहयोग आंदोलन को सफल बनाना। दोस्तों असहयोग आंदोलन, इसकी शुरुआत गांधी जी ने किया था, ठीक है। तो स्वराज पार्टी के लोग चाहते थे कि गांधी जी का असहयोग आंदोलन सफल हो जाए, ठीक है। नंबर थ्री पर आप ध्यान दे दीजिए, ब्रिटिश हुकूमत के कार्यों को रोकना और उसमें अड़चन पैदा करना। दोस्तों देखिए ब्रिटिश हुकूमत यानी अंग्रेज शासन जो था वो भी जो भी कार्य कर रहे थे, जनता को लूट रहे थे, गरीबी भूखमरी सब ये चल रहा था, पर उनका उनको बिल्कुल ही फिक्र नहीं था, ठीक है। तो स्वराज पार्टी का उद्देश्य था कि ये जो ब्रिटिश हुकूमत है इनके कार्यों को रोक देना है, ठीक है, इनके शासन को रोक देना है और इनमें अड़चन पैदा करना है, ठीक है, यानी इससे जो है अच्छे तरह से शासन नहीं कर देना, करने देना है, अंग्रेजों को अच्छे तरह से शासन नहीं करने देना है, ये उद्देश्य था स्वराज पार्टी के लोगों का, ठीक है। नौकरशाही की शक्ति में कमी करना, दोस्तों नौकरशाही, ठीक है, इसकी शक्ति में कमी करना भी स्वराज पार्टी का उद्देश्य था, इस बात को याद रखें, ठीक है। तो सारे क्वेश्चंस को आप पढ़ लीजिए। और ये क्वेश्चन जो आपके सामने है उन्नीस सौ उनतीस के आर्थिक मंदी के कोई दो कारण बताइए, इसे आप यूट्यूब पर सर्च कीजिएगा और साथ में मेरा नाम लिख दीजिएगा बाय Pritam Sir, ठीक है, तो आपको उसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है।